तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले सवाल को अगर तुम देखोगे, यहाँ ये कहा जाता है कि inductor है जिसकी inductance 2 मिली हेनरी है, connected to 200 volt 5 frequency AC source. Let the inductive reactance in circuit first is X1। ठीक है ना, ये फर्स्ट कहानी है, this is the first story. Now second story is start from here. कहता है कि अगर 220 वोल्ट DC source को कनेक्ट करते हैं, रिप्लेस the AC source, तो ये <coughs> रिएक्टेंस मतलब कुल मिला के रेजिस्टेंस कितना ऑफर्ड हो रहा है वो X2 है। तो X1 X2 की वैल्यू निकालनी है। तो दो सर्किट है, पहले हम AC के लिए बनाएंगे फिर DC के लिए बनाएंगे। तो ये अपना inductor है और इस inductor को अगर मैं इस क्वेश्चन को अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो सबसे पहले इसको inductor को मैं अपने एक AC source से कनेक्ट कर देता हूँ। इस ये AC source RMS value 220 volt है, दिया नहीं है तो RMS ही लेते हैं, और 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है और इसका जो L है वो 2 मिली हेनरी है। तो ये कहता है कुल कितना रेजिस्टेंस ऑफर करेगा, वो X1 है। X1 हम सबको पता होगा, आपको याद होगा ओमेगा L। तो X1 की वैल्यू ओमेगा L होती है, omega is equal to 2 pi frequency of AC और L, यहाँ से 2 पाई और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू यहाँ 50 हर्ट्ज और L यहाँ 2 मिली हेनरी है। तो 2 मिली मतलब 10 की पावर -3, तो यहाँ से 2 और पाई की वैल्यू 3.14 और यहाँ से इसे 2 से मल्टीप्लाई करोगे 100 और मिली मतलब 10 की पावर -3, ठीक है ना। तो 10 की पावर -3 मतलब यहाँ से तुम देखोगे और ये आ जाएगा, मल्टीप्लाई करोगे तो 628 हो जाएगा और ये और मल्टीप्लाइड बाई 10 की पावर -1 यहाँ बच गया, मतलब 0.628 ओम जो है फर्स्ट केस में inductance ऑफर होगा। मतलब ये हुआ फर्स्ट ऑप्शन सही नहीं हो सकता, सेकंड सही नहीं हो सकता, या तो ये सही है या तो ये सही है। अब मैं केस फर्स्ट को जैसे ही मैं सॉल्व कर लिया, अब मैं लगाऊंगा यहाँ से AC नहीं लगाऊंगा, DC source लगाऊंगा। Let us change the circuit, और इसी inductor को मैंने लगाया और यहाँ से मैंने एक बैटरी लगा दी प्लस माइनस, जो कि एक DC source है, DC source है और DC source की जो वैल्यू है 220 वोल्ट की कांस्टेंट वोल्टेज है यहाँ से। तो यहाँ से कुल कितना रेजिस्टेंस ऑफर करेगा, ध्यान रखना इसमें कॉयल होते हैं तो कॉयल भी के पास कुछ रेजिस्टेंस होता है, तो वो रेजिस्टेंस है। तो यहाँ से जो x2 निकालोगे तो यही फार्मूला लगा दो, omega L, omega is equal to 2 pi frequency L। अब जो DC होती है वो फ्लक्चुएट तो करती नहीं है, कांस्टेंट होती है। तो अगर एक कांस्टेंट होती है तो DC की फ्रीक्वेंसी यहाँ से याद कर लो 0 होती है, तो अपने आप को रिपीट नहीं करती, फ्लक्चुएट नहीं करती है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी 0 चला गया। तो जैसे ही फ्रीक्वेंसी 0 रखोगे तो x2 0 आ जाएगा और x1 अपना 6.2 आया था। मतलब ये है कि थर्ड ऑप्शन इसका सही हो जाता है और फोर्थ इसका गलत है।